तो अधिया देखिए फ्रेंज आज एक बहुती सुंदर पैटर लाए हूं बॉर्डर पैटर्न है और डिजाइन भी है उसके साथ यह दिजाइन भी है देखिए यह कुछ बॉर्डर पैटर्न है कुछ इस तरह से दिखती है इसके लुक देखिए दूर से दिखाए है यह चोटा-चोटा जैसे देखिए इसे छोटा-चोटा प्लावर की तरह और यह बॉर्डर पैटर्न में बहुत अच्छी आती है और आप चाहो तो इससे टोटल स्वेटर भी बना सकते हो तो यह बता दो फ्रेंस यह स्पेशली माफलर के लिए है देखिए माफलर में यह रिवर्सिविल है इसतरह साइड में भी रेखिए जा ह्ता हम है तो यह बीच सिबल है इसलिए पैटर्न आप मंद में ब्लंकेट में यूज़ कर सकते हो बहुत ही संदर बेवी ब्लंकिल बनेगा और आघार बनाए miserate स्ट अर्टॉल इस तरह से बनते हैं आपको दिखा दो इसमें कोई जंजट नहीं है इस सिर्क आप जितने चाहों फंदा डालो पहली रहो आपको तो एक उल्टी सीधी जो वान प्लस वान का जो रीब बॉर्डर होती है उसके उपर यह डाला जाता है बहुत ही सुन्दर पैटन तो चलिए इसको बनाते हैं तो चलिए इस पैटन को बनाते हैं इसके लिए बता दें आपको फ्रेंड्स के आप जितने चाहों फंदालो तो देखिए आपका यहां इसके उपर ही मैं आपको दिखाते हूं यह जो आपका फैस्ट ट्रॉ केस तरह से बनेगे देखिए आपका फैस्ट ट्रॉ जो है इस इस टीच आप उतारेंगे उसके बाद एक सीधा एक उल्टा बनाएंगे एक सीधा उनको अपनी तरफ करके ए एक उल्टा सिंप्ली जो वान इंटो वान का बॉर्डर होता है एक सीधा एक उल्टे सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा ये फास्ट रह है उल्टा लास्ट का एक सीधा भी हो सकती है आपका उल्टा भी हो सकती है कोई बात नहीं तो ये फास्ट रह है देखिए सेकंड रह इसका राइट और रॉंग साइट कोई नहीं होता है ये सेकंड रह है ये भी राइट साइट है ये भी राइट साइट है तो सेकंड रह में आपको क्या करना हो तो जो जिस तरह से आपना बनाया है उसको सेम उसी तरह से बनाना है मतलब देखी यह listed चितारते हैं, इसके बाद आपको सीधा दिखाई दे रहा है, ठीक है? तो आपको इसको सीधा ही बनाना है सेकेंड राओ में जो जिस तरह से दिखताई उससे आप उस तरह से बनाएं, यह उल्टा दिखाई दे रहा है, इससे उल्टा बनाना है देखिए यह सीधा है, सीधा यह उसके बाद यह उल्टा, मतलब एक सीध है एक उल्टा, इस साइड में जिसे हमने उल्टा बनाया था, यह नैच्रली इस साइड में सीधा आएगा, जैसे वन इन्टो वान का रिब बारडर होता है, उस तरह से बनाएंगे, एक सीधा और एक यह सिधा यह उल्टा यह सिधा उनको पीछे करके यह सिधा अपने तरफ करके उल्टा वापस करके सिधा कि अधिने दरफ करके उल्टा और इस तरह से देखिए यह सेकंड डाइ्स कम्प्लिट करेंगे अभी थाट GRO में देखिये हमें करना क्या है थाइड्रो में डिजाइन को थोड़ा अलग है देखिए दो सिलाई हमने देखिए रो नमबर 3 थाइड्रो में क्या बनाएंगे एस स्टीच पहले उतारेंगे इसके बाद देखिए ये दो रो हमने इसे सीधा बनाया था मकलब सीधे उल्टा ये देखिए आपको सीधा दिक इसे हमें उल्टा बनाना है इसे हम उल्टा बनाएंगे उनको पीछे करेंगे देखिए जो उल्टा है इसको सीधा बनाएंगे फिर से जिसे आप सीधा देख रहे हो उसे उल्टा बनाएंगे मतलब वही एक सीधे एक उल्टे का फंडा हो गया ये सीधा ये सीधा दिक रहा इसे उल्टा उन्हें पीछे करके यह सीधा यह सीधा दिख रहा है इसे उल्टा यह उल्टे दिख रहे हैं इसे सीधा वेहीं, यह सिधा दिख रहा है, इसे उल्टा, यह उल्टा दिख रहा है, इसे सिधा, इस तरह से एक सिधा, एक उल्टे का यह बनाते होए जाएं, यह सिधा, यह उल्टा, सीधा, ये उलटा, ये सिधा, ये उलटा, देखिए, ये निट, ये पर्ल, ये निट, ये पर्ल, तो सीधा और उलटे देखिए, कमप्लीट होई अभी देखे यह row number 4 जो है row number 2 की तरह बनेगा row number 4 जो है row number 2 अभी repeat आप इस तरह से यह 3 row repeat करते हुए जाएंगे यहाँ पर देखे रो number 2 की तरह जो जैसे है उसे ऐसे ही बनाएंगे मतलब आपको यह ulta दिखाए दे रहा है इसे आप ulta बनाएंगे उसके बाद यह सीधा है जो जैसा है उसे सेम बनाना है जो जैसा है उसे सेम बनाएंगे जो उल्टा दिखाई दे रहा है उल्टा दिखाई मह बनाएंगे सिध्य को सिधा बनाएंगे उल्टे को उल्टे बनाएंगे सिध्य को सिधा बनाएंगे देखिए ये रो एकदम फस्ट रो की तरह रिपीट हो रहा है आपको तीन रो रिपीट करना है ये रो नमबर फस्ट है फस्ट की तरह बन रहा है एक सिधा एक उल्टा रो नमबर 2 की तरह बन रहा है sorry friends रो नमबर 1 हम छोड़ देंगे हर बार हम रो नमबर 2 और 3 को repeat करेंगे ये रो नमबर 2 बन गया रो नमबर 2 कम्प्लीट होगी ठीक है अभी देखिए रो नमबर 3 बनेगा 3 की तरह जो जिसे है उसे हम नहीं बनाएंगे देखिए ये उल्टा है इसे हम सीधा बनाएंगे और ये सीधा है इसे हम उल्टा बनाएंगे देखिए ये उल्टा है इसे सीधा बनाएंगे रो नमबर 2 की तरह ये सीधा है इसे उल्टा बनाएंगे पीछे करेंगे ये उल्टा है इसे सीधा बनाएंगे अपने तरब करके इसे उल्टा बनाएंगे इस तरह से एक उल्टा और एक सीधा इस तरह से टू और थ्री रो हर बार रिपीट होते हुए जाएंगे आपको सिर्फ याद रखना होगा टू और थ्री रो रिपीट होगा मतलब वान जो रौ था वो बिसीक रौ था हमें दो रौ ही रिपीट करना है एक रौ हमने उल्टबल्टबनाया उसके बाद जो जैसा है उसे ऐसे बनाएंगे देखिए तो आपका डिजाइन इस तरह से आएगा नेकी स्था से बहुती सुझाइए तो बनाते रही प्रेंज थांक यू